Hello Friends, मैं हूं मीता। मेरे चैनल Cook With Meeta में आप सभी का स्वागत है। ganesh chaturthi बहुत जल्द आ रही है और हमारे बप्पा को modak सबसे ज़्यादा प्रिय हैं। तो आज मैं बना रही हूँ बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट और बहुत ही आसानी से बनने वाली बप्पा की फेवरेट modak, वो भी सूजी से। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। modak बनाने के लिए आपको मोल्ड की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मैंने इसे बिना मोल्ड के भी बनाना सिखाया है। तो चलिए suji ke modak बनाना शुरू करती हूँ। सबसे पहले मैं एक पैन में दो टेबलस्पून घी डाल दूँगी। घी को मेल्ट होने देंगे। घी मेल्ट हो गया है तो अब मैं इसमें बारीक वाली सूजी डाल रही हूँ। ये देखिए, अगर आपके पास बारीक वाली सूजी नहीं है तो आप इसको ग्राइंडिंग जार में डालकर ग्राइंड कर लें। सूजी को हमें बिल्कुल लो फ्लेम पर ही भूनना है। इसका कलर बिल्कुल भी चेंज नहीं होने दूंगी। सूजी को हमें उतना ही भूनना है जिससे उसका कच्चापन निकल जाए। इससे अच्छी खुशबू आने लगी है और इसका कलर भी चेंज नहीं हुआ है। मैं आपको पास से दिखाती हूँ। तो अब मैं इस स्टेज पर ये दो कप दूध डाल दूँगी। इसे लगातार चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर लूँगी ताकि इसमें कोई लम्प्स ना रहे। फ्लेम को लो रखते हुए इसे लगातार चलाती रहूँगी। देखिए सूजी हमारी कितने अच्छे से फूल गई है। अब इस स्टेज पर हाफ कप Condensed Milk डाल दूँगी। ये मेरा Homemade Condensed Milk है। मैंने इसका वीडियो बनाया हुआ है। जब भी आपको कोई मिठाई वगैरह बनानी हो तो आप घर में Condensed Milk आसानी से बना सकते हैं। मैंने इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और आई बटन दोनों में डाल दिया है, आप वहां चेक कर लें। और इसे लगातार चलाते हुए पकाना है। मैंने इसमें मिल्क मेड डाला है तो इसमें चीनी डालने की भी ज़रूरत नहीं है। देखिए हमारा मिक्सचर अच्छा गाढ़ा हो गया है। तो थोड़ी देर और इसे चलाती रहूँगी लो फ्लेम पर। ये देखिए अब मिक्सचर पैन छोड़ने लगा है तो मैं इसे चेक कर लेती हूँ। हाथ में हल्का सा घी लगाकर थोड़ा सा मिक्सचर को उंगलियों से गोल करूँगी तो ये अच्छे से गोल हो रहा है। तो समझिए कि मिक्सचर मेरा रेडी है। तो इस स्टेज पर मैं गैस बंद कर देती हूँ और इसे एक प्लेट में निकाल कर ठंडा होने के लिए रख देती हूँ। तो चलिए अब स्टफिंग बना लेती हूँ। तो इसके लिए मैं चार टेबलस्पून dessicated coconut ले रही हूँ, यानी नारियल का बुरादा। ये किसी भी ग्रॉसरी शॉप में आसानी से मिल जाता है। मैंने यहाँ पर कुछ dryfruits को पतले स्लाइसेस में काट लिया है। ये पाँच छः बादाम हैं तो इसका आधा डाल दूँगी।
पाँच छः पिस्ता है, ये काजू है और ये थोड़ा सा किशमिश और वन फोर टीस्पून इलायची पाउडर है। ये मैंने गर्म दूध में आठ दस धागे केसर को भिगो दिया था, तो इसमें दो चम्मच केसर वाला दूध डाल दूँगी, दो टेबल स्पून मिल्क मेड डाल दूँगी। अब सभी को मिक्स कर लेती हूँ। अगर कम लगे तो मिल्क मेड और डाल सकते हैं। देखिए ये अच्छे से मिक्स हो गया है और आप इसे एक बार देख लें हाथ में लेकर, ये बाइंडिंग हो रही है कि नहीं। अगर बाइंडिंग नहीं हो रही है तो थोड़ा सा कोकोनट पाउडर और डाल लें। देखिए अगर इस तरह से दबाने से बाइंडिंग हो रही है तो समझिए कि स्टफिंग मेरी परफेक्ट है। तो अब मैं इसे साइड में रख देती हूँ। अब ये जो सूजी का मिक्सचर है वो ठंडा हो गया है, तो हाथ में हल्का सा घी लगाकर इसे मिक्स कर लूँगी। अब ये जो बचे हुए ड्राई फ्रूट्स हैं ना, उसे डाल दूँगी। अब इसमें वन फोर्थ टीस्पून इलायची पाउडर डाल दूँगी और ये केसर का दूध है ना, ये भी डाल देती हूँ। सूजी में जब मिल्क मेड डाली थी ना, उस वक्त भी आप ये केसर का दूध डाल सकते हैं। मैं उस वक्त भूल गई थी डालना, इसलिए अभी डाल रही हूँ। हाथ में हल्का सा घी लगाकर अब इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लूँगी। देखिए मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इस स्टफिंग वाले मिक्सचर से छोटे-छोटे बॉल बना लूँगी, जिससे मोदक के अंदर स्टफिंग भरने में आसानी होगी। देखिए इस तरह से, इस तरह से सारे बॉल्स बना लूँगी। देखिए मैंने यहाँ पर सारे बॉल्स बना लिए हैं। यहाँ पर मैंने मोदक बनाने वाला एक मोल्ड लिया है। ये मोल्ड मार्केट में आसानी से मिल जाते हैं या आप इसे ऑनलाइन भी परचेज़ कर सकते हैं। इसके अंदर थोड़ा सा घी अच्छे से लगा लूँगी। अब एक नींबू के आकार का सूजी का मिक्सचर लूँगी। इसे गोल करके थोड़ा सा लंबा करूँगी। अब इस मोल्ड को बंद करके ये सूजी का मिक्सचर डाल दूँगी और इसके अंदर एक जगह बना लूँगी। देखिए इस तरह से। अब इसके अंदर स्टफिंग वाली बॉल डाल दूँगी और प्रेस करके इसे दबा दूँगी और सूजी का मिक्सचर थोड़ा सा पीछे की ओर लगा दूँगी और एक्स्ट्रा सूजी हटा देती हूँ।
अब इसे धीरे से खोलती हूँ। देखिए कितना अच्छा शेप आया है। इसी तरह से हमें इसे बनाना है। तो चलिए मैं आपको एक बिना मोल्ड के भी बनाकर दिखाती हूँ। मोल्ड नहीं रहने पर आप इसे बहुत ईज़िली बना सकते हैं। ये देखिए, इस तरह से सूजी के मिक्सचर को गोल बना लूँगी और इसके बीच में स्टफिंग डालकर चारों तरफ से बंद कर दूँगी और इसे दोनों हथेलियों के बीच में रखकर इस तरह से लंबा शेप दूँगी। देखिए, बन गया ना हमारा बिना मोल्ड के भी modak. अब फॉर्क से या टूथपिक से लंबाई में इस तरह से निशान लगाती जाऊंगी। देखिए, इस तरह से हाथ से भी बना हुआ modak कितना प्यारा लग रहा है। ऊपर में हल्का सा पतला कर दे। इसी तरह से मैं सारे modak बना लूँगी। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। यहाँ पर देखिए, मैंने सारे modak बना लिए हैं। अब मैं इसे पिस्ता से गार्निश कर दूँगी। आप इसे फ्रीज़ में दो तीन दिन तक रखकर खा सकते हैं। देखिए, अब मैं आपको एक कट करके दिखाती हूँ। देखिए, जब आप इसे खाएंगे ना तो ड्राई फ्रूट्स की जो फीलिंग है जब आपके मुंह में जाएगी तो लगेगा कि खाते ही रहूं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी ये modak आप एक बार इस ganesh chaturthi में ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपको मेरे modak की रेसिपी कैसी लगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।